Doubtnut पर होगा अब आपके सारे Physics chemistry maths doubts का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
इस क्वेश्चन में दे रखा है एक बुलेट है जिसका मास 50 ग्राम है, वो फायर किया जा रहा है below below into the bob. इस बॉब में उसको फायर किया जा रहा है और बॉब का मास दे रखा है 450 gram. Of a simple pendulum, ये सिंपल pendulum का बॉब है। The bullet remains inside the bob and the bob raises the height 1.8 metre. Find the speed of the bullet. तो ये of course conservation of momentum का क्वेश्चन है। तो हो क्या रहा है कि जैसे ही बुलेट इसमें फायर हो रहा है तो ये पूरा बॉब और बुलेट साथ में क्या कर रहा है, ऊपर जा रहे हैं। और जैसे ही ये साथ में ऊपर जाते हैं तो किसी मैक्सिमम हाइट पे जाके वो इसका पूरा शेप जो है, ये जो स्ट्रिंग है वो पूरा लूज हो जाता है और ये किसी मैक्सिमम हाइट पे जाते हैं, वो हाइट दे रखा है 1.8 मीटर। तो स्पीड ऑफ बुलेट हमको फाइंड आउट करना है। सबसे पहले हम कैसे कर लेंगे, तो ये हमारा दोनों जो बॉब प्लस बुलेट है इसको हम एक सिस्टम मानेंगे। सिस्टम के ऊपर जो है नेट फोर्स नहीं लग रहा है इसलिए मोमेंटम कंजर्वेशन रहेगा, तो मोमेंटम LINEAR MOMENTUM इसमें कंजर्व रहेगा। तो अभी linear momentum before collision is equal to linear momentum after collision, that is P I is equal to क्या हो जाएगा, पी एफ। तो LINEAR MOMENTUM before collision हमारे पास क्या है, ये जो मास है ये बुलेट का मास है, बुलेट का मास कितना है 50 ग्राम। तो ये 50 ग्राम को केजी में कन्वर्ट करेंगे तो 0.05, तो ऑफ कोर्स इसको सिंपली 0.05 लिख ले रहे हैं। तो ये हमारे पास आ जाएगा यहाँ से 0.05 इंटू वेलोसिटी इसकी क्या है, मास इंटू वेलोसिटी। वेलोसिटी कहीं गिवन है तो द स्पीड, वेलोसिटी गिवन नहीं है इसकी। The bullet is fired in the pendulum, velocity given है तो मान ले कि इसकी वेलोसिटी क्या होगी, v होगी इनिशियली। अब क्या है, दोनों जो है एक दूसरे से कोलाइड कर गए, कोलाइड करने के बाद ये इसमें एम्बेड हो गया, फिर ऊपर जा रहा है। तो अब कंबाइंड मास जो आ रहा है, एक्चुअली बुलेट का मास तो 0.05 है और ये बॉब का मास हमारे पास क्या है 450 ग्राम, मीन्स 0.45 केजी, और इसका कंबाइंड वेलोसिटी कैपिटल वी है। तो अभी हम स्मॉल we जब कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा 0.5510 कैरी 1 मीन्स 0.5 divided by 0.05 into capital V. तो यहाँ से ये हमारे पास कुछ आ जाएगा v is equal to 100 से इसमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 100 से इसमें, तो ये 50 बाई 5 मीन्स ये आ जाएगा 10, आई थिंक 10 v, या फिर हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कैपिटल V कंबाइंड मास की जो वेलोसिटी होगी वो v बाई 10 हो जाएगी। तो ये हमारा कंबाइंड मास की वेलोसिटी मिल गई। मीन्स ये दोनों जब इम्बेड हो जाएँगे उसके बाद ऊपर किस वेलोसिटी से जाएँगे, ऊपर जिस वेलोसिटी से जाएँगे वो वेलोसिटी होगी हमारा इनिशियल वेलोसिटी का टेंथ पार्ट हो जाएगा। इनिशियल वेलोसिटी का वन टेंथ वेलोसिटी से ये ऊपर जाएँगे दोनों। अब पूछ रहा है find the speed of bullet, तो find the speed of bullet, तो बुलेट की स्पीड हमको कैसे फाइंड आउट करनी होगी? तो अब यहाँ से हम ये मैक्सिमम हाइट कितने हाइट पे जा रहे हैं, 1.8 मीटर हाइट पे जा रहे हैं। तो इक्वेशन ऑफ मोशन लगा लेंगे। इक्वेशन ऑफ मोशन क्या लगेगा हमारे पास, v square, third equation of motion, v square minus a square is equal to two A S. अब ये g की वैल्यू हमको क्या लेनी है, 10 लेनी है। तो चूंकि ये ऊपर जा रहा है पूरा सिस्टम, तो यहाँ एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, g हो जाएगा, a जो रिप्लेस हो जाएगा g से रिप्लेस हो जाएगा। और इनिशियली ये रेस्ट में था, तो इनिशियली रेस्ट में होने की वजह से इसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी हमारे पास। तो इनिशियल वेलोसिटी ऑफ बॉब क्या था, ज़ीरो था। फाइनल वेलोसिटी ऑफ बॉब हमने क्या निकाल लिया है, फाइनल वेलोसिटी ऑफ बॉब निकाला है v by ten, that is इसकी वेलोसिटी का टेंथ वेलोसिटी, ये फाइनल वेलोसिटी है, ये वेलोसिटी ऑफ बॉब है, ये वेलोसिटी ऑफ बुलेट है स्मॉल v। तो velocity, final velocity of bob क्या हमने निकाला है, v by टेन, इसका whole square, this is equal to two g, g की वैल्यू क्या निकली है, टेन इंटू एस, एस हमारे पास क्या है, एस है 1.8 मीटर, तो ये है 1.8 मीटर। तो अभी हम वेलोसिटी ऑफ बुलेट यहाँ से इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। वी स्क्वायर हमारे पास आ गया ten square which is hundred into two into ten means two into ten into one point eight क्या हो जाएगा, एटीन इंटू टू, तो एटीन टू जा कितना हो जाएगा हमारे पास थर्टी सिक्स हंड्रेड, ये वी स्क्वायर आ जाएगा। दैट मीन्स कि वी क्या आ जाएगा, square root of thirty six hundred which is equal to sixty metre per second. ये हमारे पास क्या आ गया, वेलोसिटी ऑफ बुलेट आ गया सिक्सटी मीटर पर सेकेंड। यही शायद इस क्वेश्चन में पूछा गया था, स्पीड ऑफ बुलेट वो कितना आ गया हमारे पास सिक्सटी मीटर पर सेकेंड।